शायद यही बुक है जो मैं बचपन में लिखा करती थी। ये रेड वाला है। से मेरी बचपन की बहुत सारी मेमोरीज जुड़ी हुई हैं। कितनी अच्छी लग रही है, पहले जैसा ही एकदम ग्लो कर रहा है। मेरा पहले फेवरेट होता था ग्लिटर, कोई भी अपने फेवरेट डायरी पे ग्लिटर शीट लगाना। घर में कोई नहीं है और मैं बाहर जा रही हूँ, तो घर का ध्यान रखना। दीदी आप कहाँ जा रही हो? इससे तुम्हें क्या मतलब, मैं कहीं भी जा रही हूँ, तुम्हारा इससे क्या लेना देना है? मैंने बस बोल दिया ना, बस घर का ध्यान रखना तो ध्यान रखना, ज़्यादा मेरे लाइफ में फेयर करने की ज़रूरत नहीं है, समझी? मुझसे बुरी तरीके से कैसे बात कर सकती हो? क्या मैं आपकी बहन नहीं हूँ? मेरी बहन नहीं हो, क्योंकि मेरी बहन आज से दस साल पहले ही मर गई थी। हाँ। सारा मूड खराब कर दिया मेरा इसने। आज से दस साल पहले हम दोनों बहनों में सब कुछ सही था।
हम लोग क्या प्ले करें? um, हम लोग क्यों ना हाइड एंड सीक खेलते हैं। दीदी ये तो मेरा फेवरेट गेम है। सोफिया हम लोग हाइड एंड सीक खेलेंगे, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। सोफिया, जैस्मिन बेटा तुम लोग क्या कर रहे हो? मैं ना दीदी के साथ में हाइड एंड सीक खेल रही हूँ। ठीक है बच्चों, मुझे ना कुछ ज़रूरी काम याद आ गया, इसीलिए मैं बाहर जा रही हूँ, तो घर का ध्यान रखना, ठीक है? आप कहाँ जा रही हो? चिंता मत करो, मैं जल्दी आ जाऊंगी, तब तक तुम्हारी दीदी तुम्हारा ध्यान रखेंगी। आप ना जाओ, मैं अपनी छोटी बहन का हमेशा ध्यान रखूंगी, हमेशा, और कभी भी अपनी बहन को सैड नहीं होने दूंगी। बच्चों मैं जा रही हूँ। दीदी इस दुनिया में ना मैं सबसे ज़्यादा आपसे, मामा से और पापा से सबसे ज़्यादा प्यार करती हूँ। सोफिया और मैं भी। <laughs> सोफिया बेटा क्या पढ़ रही हो तुम? हाँ, आप कब आ गई? अरे बेटा ये तो वही डायरी है ना जो तुम बचपन में लिखा करती थी। हाँ मम्मा ये वही डायरी है। वैसे बेटा कल तुम्हारा बर्थडे है, याद है ना? तुम्हारे लिए कल स्पेशल डे, कल तुम एटीन ईयर की हो जाओगी। बेटा तुम कहो तो मैं तुम्हारे लिए कोई पार्टी वार्टी ऑर्गेनाइज कर दूँ? मामा आपको पता है ना कि मुझे अपना बर्थडे मनाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, फिर भी आप ऐसा क्यों करती हो? पर बेटा कब तक तुम ऐसा करोगी? तुम्हारा कल एटीन्थ बर्थडे है और तुम्हें बर्थडे मनाना चाहिए बेटा। नहीं मम्मा मुझे नहीं बनाना है, जाओ मेरे कमरे से। आज से दस साल पहले क्या हुआ था? पापा आपको पता है आज ना मेरा बर्थडे है। बच्चे मैं अपनी बेटी का बर्थडे कैसे भूल सकता हूँ? आपको याद है ना हमने सोफिया के लिए जो सरप्राइज प्लान किया था? जैस्मिन बेटा मुझे सब याद है।
अंकल मुझे प्लीज़ अपने घर जाने दो ना, प्लीज़ मुझे घर जाना है।
शांत हो जा, नहीं तो बहुत मारूंगा तुम्हें। किडनैप किया है ऐसे छोड़ने के लिए, समझी? मुझे तो तेरे बाप से बदला लेना है, इसीलिए तुझे किडनैप किया है।
मुझे डर लग रहा है, प्लीज़ मुझे जाने दो ना।
बाप को फ़ोन करता हूँ मैं। हेलो, कौन? मुझे पहचाना? मैं कौन हूँ? बेटी आज मेरे कब्जे में है, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि बिजनेस का सारा प्रॉफिट मेरे हवाले कर दे, नहीं तो तेरी बेटी बचेगी नहीं। कह रहा हूँ मेरी बेटी को छोड़ दो, नहीं तो बहुत बुरा होगा तुम्हारे लिए। ऐसे छोड़ दूंगा, हिम्मत है तो आकर अपनी बेटी को बचा ले।
क्या हो गया, क्या हो गया?
देखो भाग्यवान, कुछ लोगों ने सोफिया को किडनैप कर लिया है।
मेरी बहन को किसी ने किडनैप कर लिया।
चिंता मत करो, मैं अपनी बेटी को बचा कर रहूंगा। जैस्मिन का ध्यान रखना, मैं अभी आया।
सोफिया ठीक तो होगी ना?
जी चिंता मत करो, सोफिया बिल्कुल ठीक होगी। तो मुझे किडनैप नहीं कर सकते आप, मेरा नाम जैक है और मैं आपको छोड़ूंगा नहीं। बहुत ही ज्यादा चट्टे, हट।
मैं इसका बदला लेके रहूंगा, बहुत छोड़ूंगा नहीं मैं आपको।
यहीं पे सड़ते रहो।
मुझे घर जाना है।
अरे तुम कौन हो, तुम रो क्यों रही हो? रोने से कुछ नहीं होगा, ये किडनैपर्स हमें रोने से छोड़ नहीं देंगे, हमें कुछ करना होगा।
कौन हो?
नाम जैक है और इन किडनैपर्स ने मुझे भी किडनैप कर लिया है, पर चिंता मत करो, हम दोनों साथ में मिलकर भाग जाएंगे यहाँ से।
पता है आज ना मेरा बर्थडे है और अपने बर्थडे के दिन ही मैं किडनैप हो गई।
मत करो लिटिल गर्ल, जैक तुम्हें बचा लेगा। अब चलो जल्दी से यहाँ से भागने का कोई रास्ता ढूंढते, इससे पहले कि वो किडनैपर्स आ जाएं। ठीक है चलो भागते हैं यहाँ से। वो छोटे बच्चे कहाँ चले गए? अब मैं क्या करूँ, कहाँ से ढूंढूं उन बच्चों को?
मैं आ गई। बेटा तुम ठीक तो हो ना? उन किडनैपर्स ने तुम्हें नुकसान तो नहीं पहुंचाया ना? मुझे यकीन था कि तुम्हारे पापा तुम्हें बचा कर ज़रूर लाएंगे। पापा तो बिल्कुल भी नहीं आए थे, मैं तो एक लड़के की मदद से यहाँ पे वहाँ से भाग कर आई हूँ।
तुम्हारे पापा नहीं गए थे?
तुम्हारे पापा का कॉल आ रहा है। हेलो कौन?
देखिए आप मिसेस शर्मा ही है ना? क्या आप मिसेस शर्मा की बीवी ही है ना?
हाँ मैं मिसेस शर्मा की बीवी हूँ। क्यों क्यों क्या हो गया?
देखिए मैं पुलिस ऑफिसर चंपू बोल रहा हूँ। वो आपके पति की ना हाईवे पे ना वो एक्सीडेंट हो गया, आप जल्दी से आ जाइए।
नहीं ऐसा कैसे हो गया? चलो जल्दी हाईवे पे चलो, तुम्हारे पापा का एक्सीडेंट हो गया। <laughs> बेटा कुछ खा लो। मम्मा मुझे पापा चाहिए, पापा क्यों नहीं आ रहे? मुझे पापा के साथ में खाना खाना है। अब तुम्हारे पापा कभी नहीं आएंगे मेरी बच्ची। आप खाना खा लो ना प्लीज़। तुम्हारी वजह से हुआ है और तुम मुझे खाना खिलाने ला रही हो। तुम बहुत बुरी हो, तुम्हारी वजह से पापा का एक्सीडेंट हुआ था। अगर वो तुम उस दिन किडनैप नहीं हुई रहती तो पापा तुम्हें नहीं बचाने जाते, और ना ही पापा का एक्सीडेंट होता और ना ही वो हमें छोड़कर चले जाते। सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। शक्ल भी नहीं देखना चाहती, नफरत करती हूँ सोफिया। जाओ यहाँ से, मैं तुमसे कभी बात नहीं करूंगी और तुम आज से मेरी बहन नहीं हो, जाओ। बेटा रुक जाओ। मम्मी मैं उसी दिन किडनैप हो गई थी, उसी दिन पापा हमें छोड़कर चले गए थे और उसी दिन बहन ने, दीदी ने मुझसे अपना नाता तोड़ दिया और मैं उस दिन को सेलिब्रेट कैसे कर सकती हूँ? वो सब पास्ट की बात है, पास्ट की बातों को भुलाकर हमें आगे बढ़ना चाहिए। मम्मी मैं कल का दिन सेलिब्रेट नहीं कर सकती और बहुत रात हो गई है, मुझे सो जाना चाहिए अब। ठीक है मेरी बच्ची, तुम सो जाओ। सोफिया बेटा अब चिंता मत करो, तुमने जितने भी पास्ट में बुरी चीज़ें सही होंगी अब वो सब ठीक मैं करूँगी। मम्मा क्या हो गया, आपने मुझे इतना सुबह सुबह क्यों उठा दिया? बेटा आज तुम एटीन्थ ईयर की हो गई हो, अठारह साल की हो गई हो तुम। मम्मी मैं जानती हूँ बेटा, ये दिन तुम्हारे लिए कोई नॉर्मल सा डे नहीं है। आज के दिन मैं तुम्हें बहुत सारी शक्तियाँ दूंगी जिससे तुम पूरी दुनिया को बचाओगी। मैं कुछ समझी नहीं मम्मी।
आज से तुम एक नॉर्मल गर्ल नहीं रहोगी।
मैं एक नॉर्मल गर्ल नहीं बल्कि सुपर गर्ल हो।